तो आज के इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं दोस्तों Blog Image Edit करने का जानकारी। दोस्तों जैसे कि आपका वेबसाइट WordPress पे भी होगा या ब्लॉगर पे होगा, कहीं पे भी हो आपका वेबसाइट, तो उसमें जो है आप इमेज जो है ऐड करते हो, ठीक है। तो उसे जो है एडिट कैसे करना है दोस्तों, एडिट करना बहुत सिंपल है, बहुत ही आसान है। बस इस वीडियो को अंत तक देखना है आपको। अगर ये जानकारी सही लगे तो कर देना इस वीडियो को लाइक। तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो दोस्तों आप लोगों को भी पता होगा कि मेरा जो वेबसाइट है, ठीक है, Research Tech News या शायरी वेबसाइट है, तो उसके लिए मुझे जो है Blog Image Edit करना पड़ता है, यानी उस वेबसाइट के लिए Image Edit करना पड़ता है, जिसे हम फोटो भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब फोटो बोलते भी है, तो उसे एडिट करना है। तो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। तो हमें जो है इस चीज़ को बताने के लिए जो है लैपटॉप के स्क्रीन पे चलना पड़ेगा। तो चलिए लैपटॉप के स्क्रीन पे चलते हैं।
तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि मैं लैपटॉप के स्क्रीन पे आ चुका हूँ। अब यहीं से जो है आपको बताऊंगा Blog Image Edit करने का जानकारी, ठीक है। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा वेबसाइट है, ये जो है कैनवा वेबसाइट है। इस वेबसाइट का लिंक नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। उस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आप इसी पेज पे आ जाओगे, ठीक है, यानी इसी वेबसाइट पे आ जाओगे। ये बिल्कुल फ्री है। तो चलिए यहाँ पे क्या है कि हमें Blog Image Edit करना है। तो सबसे पहले जो है ये देखना होगा कि हम अपने ब्लॉग का जो इमेज होता है उसका साइज क्या रखना है। तो दोस्तों मैं अपने ब्लॉग इमेज का जो साइज रखता हूँ 440 248, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पे जो है कस्टम साइज पे आपको क्लिक कर देना है, या नहीं तो यहाँ पे बहुत सारा जो है साइज क्या है कि पहले ही से आ जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे आके क्लिक कर लेना। बाकी चलिए मैं कस्टम साइज पे क्लिक कर देता हूँ। कस्टम साइज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे कि 440, ठीक है, लिखेंगे और उसके बाद बगल में 248। तो यहाँ पे जो है आप अपने हिसाब से लिख देना, ठीक है, जो भी आप अपना साइज बनाओगे। तो यहाँ पे 440 248 लिख दिया और इधर जो है पी एक्स लिखा हुआ है, तो इसी को सेलेक्ट रखना है आपको, पी एक्स को। उसके बाद क्रिएट न्यू डिजाइन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है दोस्तों यहाँ पे नो thanks पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे जो है बॉक्स बन के आ जाएगा। तो इधर देख रहे हो दोस्तों कि बहुत सारा जो है टेम्पलेट आपको मिल जाएगा, जो कि एक क्लिक में आप जो है Blog Image Edit कर सकते हो। इसी से जो है मैं Youtube चैनल का जो थंबनेल होता है वो एडिट करता हूँ और Blog Image Edit करता हूँ। चाहे लोगो बनाना हो या चैनल आर्ट बनाना हो या फोटो से रिलेटेड जो भी काम करना हो, मैं इसी कनेवा को यूज करता हूँ, ठीक है। तो नीचे इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ये बिल्कुल फ्री है, उस पर क्लिक कर देना, डायरेक्ट आप इसी पेज पे आ जाओगे। बस जैसे जैसे मैं स्टेप बताया हूँ वैसे क्लिक करके आपको इस जगह पे आना है। तो यहाँ पे आ चुका हूँ। अब जैसे कि हमें कस्टम बनाना है, ठीक है, तो यहाँ सबसे पहले अपलोड पे क्लिक करेंगे। अपलोड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे वैसे मेरा जो है बहुत सारा फोटो है यहाँ अपलोड, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो बहुत सारा जो है फोटो अपलोड है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम करेंगे क्या, जैसे कि यहाँ अगर हमारा गैलरी में कोई सा फोटो है तो यहाँ अपलोड फाइल पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ गैलरी से जो है हम किसी भी फोटो को उठाएंगे, चाहे जो भी फोटो हो हमारा, जिधर भी हो, ठीक है, जिस भी फोल्डर में हो, तो उसको यहाँ से हम लेंगे। तो पहले ही जो है मैं क्या किया हूँ कि गैलरी से जो है यहाँ पे अपलोड कर दिया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं बनाता कैसे हूँ, जैसे कि मान के चलो यहाँ पे क्या है कि सबसे पहले इसका जो बैकग्राउंड है मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे क्लिक करके और इसका बैकग्राउंड मैं सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। या फोटो में, या फोटो भी जो है आप बैकग्राउंड में लगा सकते हो, ठीक है, यहाँ पे डायरेक्ट। तो यहाँ से जो है मैं ये जो है बैकग्राउंड लेता हूँ खास करके। उसके बाद जो है मैं क्या करता हूँ कि यहाँ अपलोड पे फिर से क्लिक करता हूँ। उसके बाद जो है दोस्तों यहाँ पे क्या है कि देखते रहो बस इस वीडियो को अंत तक, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि किसी भी प्रकार का फोटो रहेगा तो बस यहाँ पे क्या है कि क्लिक करूंगा और उसके बाद यहाँ पे जो है इसको इस तरीके से कर दूंगा, ठीक है, और उसके बाद इस तरीके से, उसके बाद यहाँ पे सेट कर दूंगा, ठीक है। बाकी उसके बाद यहाँ पे क्या होता है कि इसका साइज जो है बढ़ा घटा भी सकते हो। और उसके बाद अगर हम चाहेंगे कोई सा अर्निंग का फोटो लगाना तो यहाँ से हम जो है लगा सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर मैं रखा हूँ। जैसे कि यहाँ पे जो है दोस्तों क्या है कि बहुत सारा जो है फोटो होता है, फोटो को उठा के यहाँ से जो है आप बना सकते हो किसी भी प्रकार का, या शायरी वेबसाइट के लिए जो है Blog Image Edit करना होगा तो उसके लिए भी, या किसी भी प्रकार का Blog Image Edit करना होगा तो उसके लिए भी। अब चलो यहाँ पे ये फोटो है हमारा, ठीक है, यहाँ पे करूंगा क्या कि इस तरीके से ला के रख दूंगा और उसके बाद जो है यहाँ पे इस तरीके से साइड में रख दूंगा, ठीक। तो ये काम हो चुका है। अब जैसे कि मुझे कोई अर्निंग का फोटो लगाना है तो अर्निंग का भी फोटो लगा सकते हैं या किसी भी चीज़ों को लगा सकते हैं। एक, अगर आप एक बार टेम्पलेट को तैयार कर लोगे तो ये चीज़ जो है हमेशा के लिए आपका रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि इस प्रकार से ये आ जाता है। अब जो है दोस्तों यहाँ पे जैसे कि हमें कुछ लिखना है तो यहाँ पे क्या करेंगे, टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है हम क्या करेंगे कि हैंडिंग को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, हैंडिंग को। बाकी एनिमेशन जो है यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ठीक है, कलर में टेक्स्ट जिसे आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ कस्टम हम बना रहे हैं तो यहाँ हैंडिंग पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ हैंडिंग आ चुका है, ठीक है। और उसके बाद चलिए मैं इसमें लिख देता हूँ एडसेंस एडसेंस अप्रूवल फॉर ब्लॉगर, ठीक है, मैं लिख दिया हूँ, आप भी इस तरीके से लिख देना, ठीक है। चलिए मैं इसको यहाँ पे सेंटर में ला के रख देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये टेक्स्ट है, तो यहाँ पे हम करेंगे क्या, इसको छोटा कर देंगे, ठीक, और इसको उठा के हम क्या करेंगे कि सेंटर में रख देंगे, ठीक है। बाकी मैं सिंपल बनाया हूँ दोस्तों आप लोगों को बताने के लिए, अगर आप चाहो तो बढ़िया से इसे बना सकते हो अच्छे से। अब इस टेक्स्ट को हम क्या कर सकते हैं कि बोल्ट भी कर सकते हैं, ऐसे सेलेक्ट कर देना है और यहाँ बी पे क्लिक कर देना है, ये बोल्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर जैसे ये फोटो है तो इस फोटो पे क्लिक करना है और यहाँ फ्लिप पे क्लिक कर देना है और ये राइट लेफ्ट इसे कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो ये इधर हो जाएगा, ठीक है। इधर होने के बाद अगर मैं इसे चाहूँ तो ऐसे के बढ़ा भी सकता हूँ, ठीक। अगर हमें इसका जैसे कि यहाँ पे लाइट करना है या डार्क करना है इस फोटो को, तो यहाँ पे मैं कर सकता हूँ, ठीक है। जैसे कि नीचे की ओर आऊँगा, यहाँ पे साइड में अगर यहाँ से मुझे कुछ अच्छा लगता है, ठीक है, फिल्टर, तो यहाँ फिल्टर को सेलेक्ट करूंगा, फिल्टर आ गया, ठीक है। अगर यहाँ से मुझे लाइट और भी करना है तो यहाँ से भी कर सकते हैं, जैसे कि ये हो गया। अगर अगर हम इसे डाउनलोड करेंगे तो कैसे करेंगे, तो यहाँ जो है शेयर के बटन है ऊपर, इस पे क्लिक करेंगे और उसके बाद फिर जो है नीचे की ओर आएंगे, ठीक है। यहाँ डाउनलोड का बटन है, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पीएनजी है दोस्तों, पीएनजी पे क्लिक करके यहाँ जेपीजी सेलेक्ट करना है, क्योंकि ब्लॉग पे जो भी इमेज अगर आप ऐड करते हो तो वो जेपीजी के अंदर में आप ऐड करना, ठीक है, वो सबसे अच्छा रहता है। तो चलिए कोई बात नहीं है। अब यहाँ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ जो है डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्या है कि ये डाउनलोड हो जाएगा। तो जैसे कि नीचे आप देख रहे हो कि डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड होने के बाद जो है दोस्तों यहाँ पे क्या है कि इस तरीके से आ जाता है। चलिए अब मैं इसे कट कर देता हूँ और कट करने के बाद ये जाता कहाँ पे है, तो ये जो है फाइल मैनेजर के अंदर में जाता है। जैसे कि यहाँ पे क्या है कि डाउनलोड पे क्लिक करूंगा और डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद ये क्या है कि यहाँ पे देख सकते हो कि ये इमेज आ चुका है। तो चलिए इसी तरीके से आपको जो है फोटो एडिट करना है, ठीक है, और ब्लॉग वेबसाइट पे अपलोड करना है। तो इस वेबसाइट का लिंक नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक जैसी करोगे तो डायरेक्ट इसी वेबसाइट पे आ जाओगे। बाकी चलिए दोस्तों ये फ्री है, इसको ज्वाइन करने के लिए एक भी रुपये नहीं लगता है। तो यही जानकारी आपको देना था। अगर ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना है लाइक। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना है Subscribe. Subscribe करने से ये फायदा होगा कि आगे इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।